हलो दोस्तों आज कुछ अलग सिखाने का मन कर रहा है तो अलग बाते करेंगे बट इससे पहले दो वीडियो हम आज की रेट में अपलोड कर चुके है कडानी विलमार से लेटे कि शेयर क्यों गिर रहा है एक यहां पर 18 रूपे का शेयर है इससे पहले मैंने कभी इस तरीके के वीडियो बनाए नहीं है तो आज मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा से आपको एक नॉलिज देने की कोशिश करूँ आपको सिखाने की कोशिश करूँ कि हां इस तरीके से भी चीटे काम करती है तो आपने EMA और DMA तो के आपने EMA और DMA दो वर्ड यहां पर सुने होंगे इसका मतलब क्या है? EMA का मतलब होता है Exponential EMA Exponential Moving Average या फिर आपने Simple Moving Average या आपने Daily Moving Average इस तरीके से यहां पर सुना होगा D का मतलब है Daily Moving Average तो है क्या? क्या इसका मतलब है और यह चार्ट पर कैसे काम करता है उस चीज़ से लेडिर हम क्या करने वाले है आज हो यहां पर बात करने वाले है तो यहां पर हम बात करेंगे और यहां पर देखूंगा आपको कुछ जादू दिखाऊंगा वो जादू देखके आपको यहां लगेगा कि आज शायद किसी ने मुझे बताया है पहली बार यहां पर सबन में आई है कि ऐसे होने पर ऐसा होता है तो सबसे पहले EMA और DMA का मतलब क्या है और वो कहां से लगते है तो यहां पर आप कुछ लाइंस देख रहे होंगे यहां पर देख रहे हो आप हर चार्ट में कोई ना कोई लाइंस यहां पर देख रहे होंगे करती भी दिखाया देता है वो क्या हमें इन फ्लाइंस को यूस करना ची यह उस चीज से लेटे राच हम यहां पर काम करेंगे हो यह एक, एक मार्केट में काम करती है यह सक चार्च NAS Special कर दो दो फिञाड़ा सा इससे के पहले तो आफ में चीज्च आप के लिए यह चार्ट के लिए यूज्च करतोंगे तो महां पर आप मुविंग अवरेज डलेंगे तो यहां पर आजाएगा simple moving average, moving average, okay यह तो MCD है और यहां पर moving average exponential आजाएगा, ठीक है तो आप कोई भी use कर लीजिए, या तो moving average exponentially use कर लीजिए, या simple moving average use कर लीजिए, okay कोई साभी यहां पर use कर लीजिए, तो आपको इसी तरीकी की लाइन है कि थोड़ा सा 19-20 का अंतर होता है, mostly क्या करते है, बड़े-बड़े लोग या फिर जितने भी लोग से सब यहां पर moving average exponential यहां पर use करते होगे, तो यहां पर आप देख रहे होंगे, EMA 21, EMA 200, ठीक है जब आप आप आपर जाके click कर देंगे, यहां पर आजाएगा और यहां पर देखिए moving average exponential, तो इसका मतलब क 21 का क्या मतलब है, 200 का क्या मतलब है, कोई लोग 50 यूज करते है, कोई लोग 100 यूज करते है, कोई लोग 5 यूज करते है, कोई लोग 8 यूज करते है, कोई लोग 3 भी यूज करते है, तो वो अलग-अलग time frame पर, अलग-अलग चरीके से यूज की जाती है, सबसे पहली बाव इनका मतलब क्या है, इनका मतलब है 21 लिख दिया, 21 का मतलब है कि 21 days में किस तरीकी candle बन रही है, 21 candles को जो एक average, एक line आती है, उसकी movement आती है, उसे कह देते हैं, यहाँ पर 21, 200 moving average का मतलब है 200 days की candle, 200 trading session की candle, जैसे यहाँ पर 200 अगर कुछ बन रहा है, जैसे यह line है, तो यह line क्या यह 200 की line क्या indicate कर रही है, यह uptrend कर रही है, यहाँ पर sideways कर रही है, यह downtrend कर रही है, उस तरीके से हमें यहाँ पर शीचे यहाँ पर नजराती है, तो यह हर एक line अलग-अलग, दिन को यहाँ पर indicate करती है, trading session को यहाँ पर indicate करती है, और उसके according, यहाँ पर एक line बनती ही नज तो इस तरीके से यहां पर आप देखो यह 200 है, तो इस तरीके से यहां पर यहां पर जाके चेंज कर सकते हो, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब यह है कि यह trend को बताता है, कि market किस तरीके के trend में है, अब trend में है, side base में है, यह down trend में है, किस तरीके के trend में यहां पर यह चलते हुए नजर आ रही है, यह trend को indicate करता है, अब देखिए, मैं आज के बड़ 21 DMA की बात करूँगा, ज्यादे हैं यहां पर बात रहे होंगे, कि mostly share, जितने भी share यहां पर चल रहे है, यह चलते हुए नजर आते हैं, वो mostly क्या करते है, 21 DMA को support लेते के, यहां पर काम करते हुए दिखाई देते हैं, अगर कोई चीज़ यहां पर uptrend में है, तो mostly 21 DMA का support लेते है, उपर गया, देखिए, 21 औफ चीए, उप पर गई, फिर दुबारा गिरा, तो 21 का support लिया, फिर गिरा, 21 का support लिया, एक बार इसने 50 का भी लिया, फिर इसके बाद देखिए, उपर भागा 21, 21, तो इस तरीके से 21 का support लेके यहां पर चीज़ चलती है, और इसके बाद जब चीज़ इस तरीके से गिर भी रहे है, तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि यह 21 का ही support लेके गिर यह यहां फिर कभी-कभी 50 का, तो इस तरीके से यहां पर हर एक chart को यहां पर आप देखिए, हर एक chart इसी तरीके से behave करता हुआ नजर आता है, यहां पर आप देखेंगे 21-21-21 के साथ उपर जा रहा है, और जब गिर भी रहा है तो यहां पर 21 का ही सपोर्ट लेकि यहां पर गिरता हुआ नजर आ रहा है और आगे यहां से थोड़ा सा बात करूंगा अब उससे पहले रिक्वेश्ट है चानल को सब्सक्राइब बेल आइकन को हीट और की नोटिफिकेशन को और करें ताकि इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस से मिलते रहे हैं बाती की जाती है तो यह पूरे कोर्स में टाकिनिकल बेसिक्स टुए रिसर्च फंडामेंटल एस वेल एस र नीचे आता है तो ऊपर कब जाता है क्या टार्गेट होते है क्या नहीं होते वह सब यहां पर बताया जाता है त्री मंस की प्रेक्टिकल लेडिंग पूरा कोर्स कराए जाएगा स्टाइज यो मार्किट में यूज होती है ऑनलाइन नोट्स दिये जाएंगे इन नमबरों पर कॉंटेक्ट करके ओके पहुच कर लिजे नमबर सेफ कर लिजे मैसेज करिए कॉल करिए वाटसब करिए फीज अभी 15,000 थी काफी टाइम से हमारी 15,000 थी बट 15 तारिक तक एक ओफर था वहां तक 15,000 थी अब यहां पर वो खतेम हो गया 17,500 की फीज हो गही ह तो आप यहां पर कॉंटेक्ट कर सकते हो और अच्छा खासा है, आप काम कर सकते हो, आपको पता है मारे डूप है, जहाँ पर वन थाओजं रूपीस पर मन्त में, आप इस वॉट्टसब गूरूप में जॉइन होके अच्छे हां से पैसा कमा सकते हो, इस तरीके ही यह यहां पर इसके इलाबा और भी काम किया जाता है यहां पर किसी का portfolio बड़ा है तो वो हमसे contact कर सकता है थोड़ा सा time अगर हमारे साथ जोड़के निकालता है तो यहां पर अच्छे return यहां पर आपको मिलते हुए नजर आ सकते हैं कितने वो कहने जाए सकता market है कभी downtrend कभी uptrend but average अच्छे return आपको मिलते हुए नजर आएंगे तो यहां पर contact कर सकते हैं तो देखिए 21DMA का मतलब क्या है बहुत ज्यादा यह चलने वाली चीछ है 21DMA हम यूज क्यू करते हैं आपने फिवनाशी का यहां पर पड़ा होगा फिवनाशी यहां पर एक extension होता है मतलब फिवन 13, 13 plus 8, 21 तो 21 आया है न तो इसी लिए हमने यहां पर 21 तो यह फिवनाशी पूरे वर्ल्ड हर प्रकरती के हर चीज में आप लागू होती हुए नजर आती है कभी हमारी क्लास में आएंगे आप सीखेंगे तो इस ताइम में आपको यहां पर और elaborate करता हुए नजर आऊंगा पर 21 डिया में इसी तरीके से काम करता है तो यहां पर जब भी trend, uptrend में होता है तो यहां पर याद रखिये चीज़ है उपर जब चलती है तो अच्छे घासे चीज़ चलती है तो 20 का support लेके यहां पर चीज़ चलती हुई नजर आती है और इसी तरीके से जब चीज़ गिर कि शायद यहां पर अगर चीजे नीचे भी आ रही है 20 का support लेकर थोड़ा time spend करके फिर उपर जा रही है तो यह 20 का जो डिय में है यहां पर आपको बताता है कि यहां पर uptrend में है यह line बताती है कि यह चीजे uptrend में है sideways है यहां गिरता हुआ नजर आ सकता है यहां पर सिन गिरावट हूँ सकते ही इहां पर आप देखेंगे तो देखिए यहां पर uptrend में है इससे पρχले आप नीचे बता तो 20 यहां पर ऊपर जा रहा है, तो इस तरीके से आपने target decide कर सकते है, आपको पता चल जाएगी कि हमें इस share में बने रहना है या फिर यहां पर यह थोड़ा सा गिर सकता है, तो यह थोड़ा सा lagging indicator भी है, lagging का मतलब क्या है, कि हो जाने के बाद ये थोड़ा सा आपको दिखाएगा यहाँ पर गिर चुका होगा फिर दिखाएगा कि यहाँ पर यह गिर रहा है बट आपको फिर भी यह थोड़ा सा लेड जरू इंडिकेट करेगा बट आपको बताएगा बट क्याद रखिए इसलिए मैं क्या कहता हूँ, course, यह course तो important ही है, जब यहाँ पर आप course मा आएंगे न, तो बताऊंगा, कि यहाँ पर और कुछ क्या action होता हुआ, नजर आया है, जिसने यहाँ पर बताया है, कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्या यहाँ का price का, और volume का behavior है, जब हम पूरी study को, सब चीज को यहाँ पर मिला देते हैं, तब एक result निकल के आता है, वो हमें बताता है, कि यहाँ पर हमें बेच देना चाहिए था, ठीक है, यहाँ पर हमें खरील लेना चाहिए था, ओके, इंडिकेटर ने ज़रूर बाद में बताया होगा, बढ़ हमारे study ने बता दिया, कि हमें यहाँ पर खरील लेना चाहिए था, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, इस course को करके, यहाँ पर अपने सारे के सारे, portions के answer मिलता हुआ नजर आ सकता है, और ऐसी बात में है कि यहाँ पर ही, आप में यहाँ पर देखी options, यह क्या चल रहा है options, options में भी देख रहे होंगे, देखिए, 20 का support लेके चीज़े उपर जा रही है, 20 का यहाँ पर support है तो उपर, और इसी तरीके से जब चीज़े नीचे आ रही है, तो 20 का support लेके चीज़े नीचे आती हुई दिखाई दे रही है, higher highs, higher lows, और lower lows, lower highs यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं, 20 का support लेके चीज़े नीचे, तो आपको यह जो indicator है, बहुत help करता हुँए नजर आएगा, आज आपको इस indicator से related सारे के सारे queries खतम हो गई होगी, और भी जानना है, और भी indicator से related क्या हम यहाँ पर करते हुए नजर आते हैं, क्या से mix match करते हैं, price action, indicator हो सबको एक साथ, अलाके अच्छा गासा पैसा कमाया जा सकता है, उसके लिए course आपके लिए 17,500 कोई बड़ी बात नहीं है, और इसी के base पर stocks भी देते हैं, और आप क्या कर सकते हो, आप इन stocks पर क्लिए जानकारी रहने के लिए WhatsApp ग्रूप में जॉइन हो जाईए, पता चल जाएगी, Thank you so much, God bless.